इस मूवी की शुरुआत सन नाइनटीन सिक्सटी फोर से शुरू होती है, यानी कि इस मूवी के तीनों पार्ट से भी पहले की कहानी। और फिर हम एक लड़के को देखते हैं और इसका नाम डेल था और यह अपनी गर्लफ्रेंड को प्रपोज करने के लिए इस सुनसान जगह पे लाया था और यहाँ पे यह अपनी गर्लफ्रेंड को प्रपोज कर देता है और इसकी गर्लफ्रेंड भी इससे प्यार करती थी। और तभी इन सभी को बहुत ही अजीब आवाज सुनाई देती है और जब ये दोनों इस आवाज को ध्यान से सुनते हैं तो इन्हें लगता है कि कोई मुसीबत में है और जब ये दोनों इस आवाज का पीछा करते हैं तो इन्हें कोई भी नहीं मिलता और हमें पता चलता है कि यह विक्टर की आवाज थी जो कि डैडी डैडी चिल्ला रहा था। और यह दोनों यह आवाज को सुनकर यहाँ से जाने लगते हैं, लेकिन तभी उन्हें एक हंटर मिल जाता है और यह हंटर भी इसी आवाज को सुनकर इस जगह पे आया था और यह इन दोनों को यहाँ से जाने के लिए कहता है। और जब ये तीनों आपस में बातें कर ही रहे थे तभी एक Hatchet आकर हंटर का सर उड़ा देता है और ये दोनों इस सीन को देखकर काफी ज्यादा डर जाते हैं और यहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन विक्टर इन्हें नहीं छोड़ता और वह सबसे पहले डेल को पकड़कर बहुत ही बुरी मौत मारता है और इसके बाद उसकी गर्लफ्रेंड को कई पार्ट में डिवाइड करके उसे भी जान से मार देता है। और यह तीनों ही विक्टर के सबसे पहले शिकार थे। और इसके बाद हमें प्रेजेंट टाइम का सीन दिखाया जाता है और हम एक लेडी को देखते हैं और इसका नाम सबरीना था और यह बताती है कि पिछले दस साल पहले जो विक्टर ने तबाही मचाई थी उसमें बस एक ही सर्वाइवर बचा था। और यह सुनकर हमें पता चलता है कि मेरी अब मर चुकी है क्योंकि लास्ट सर्वाइवर एंड्रियो बचा था और यह इसलिए बच गया था क्योंकि यह एम्बुलेंस में छिपकर खुद की जान बचा ली थी। और एंड्रियो के साथ में जो कुछ भी उसके साथ में हुआ था वह उसी के बेस पे एक बुक लिखता है और वह अपने इस बुक को प्रमोट करने के लिए अपनी एक्स वाइफ सबरीना के शो पे आता है। और यहाँ पे हमें पता चलता है कि दस साल पहले उस जगह पे चालीस लोग मर गए थे और इन चालीस लोगों को विक्टर ने मारा था कि नहीं यह बात अभी तक कंफर्म नहीं हुई थी, बल्कि ये लोग एंड्रियो को ही खूनी समझते हैं और दस साल के बाद भी अभी भी कुछ लोग एंड्रियो को ही खूनी समझते हैं। और इसके बाद हमें एक लड़की को दिखाया जाता है और इस लड़की का नाम क्लोई था और ये अपने फ्रेंड के साथ में विक्टर के ऊपर एक फिल्म बनाना चाहती थी और वह सोचती है कि इस फिल्म के लिए हमें एंड्रियो की मदद लेनी चाहिए क्योंकि उसे विक्टर के बारे में बहुत ही कुछ पता है। और यह सब सोचने के बाद ये सभी एंड्रियो से मिलने के लिए चले जाते हैं और काफी देर इंतजार करने के बाद इनकी बारी आ जाती है एंड्रियो से मिलने की। और यहाँ पे क्लोई अपने फ्रेंड के साथ में एंड्रियो से विक्टर के ऊपर फिल्म बनाने की बात करती है, लेकिन तभी वहाँ पर एंड्रियो के मैनेजर आ जाती है और उसे वहाँ से ले जाती है और यहाँ पे क्लोई का काम नहीं होता। और इसके बाद एंड्रियो के मैनेजर उससे कहती है कि हमें एक बहुत ही बड़ा ऑफर मिला है और वह उससे कहती है कि तुम्हें एक इंटरव्यू देना होगा विक्टर वाली जगह पर। और यह सब सुनकर एंड्रियो साफ साफ मना करने लगता है और वह कहता है कि मैं किसी भी कीमत पर उस जगह पर नहीं जाऊंगा। तभी वह मैनेजर उसे कहती है कि तुम्हें इस इंटरव्यू के लिए वन मिलियन डॉलर मिलेंगे और एंड्रियो इतनी बड़ी रकम को सुनकर वह जाने के लिए तैयार हो जाता है। और इसके बाद एंड्रियो प्लेन में जाकर बैठ जाता है और इस प्लेन में और भी लोग होते हैं जो कि एंड्रियो के साथ में जाने वाले थे। और तभी वहां पर सबरीना आ जाती है और दूसरी तरफ हम क्लोई को देखते हैं जो अपने फ्रेंड के साथ में फिल्म शूट करने के लिए विक्टर वाली जगह पे चली गई थी। और यहाँ पे यह जगह अब टूरिस्ट प्लेस बन चुका था और यहाँ पे अब लोग घूमने के लिए आते हैं। और इसी जगह पर इनकी मुलाकात एक बंदे से होती है और इस बंदे का नाम डैन था और डैन इन सभी को यह सारी जगह दिखाता है और डैन कहता है कि शुरुआत के चार साल में यहाँ पर काफी सारे लोग आते थे घूमने के लिए, लेकिन अब ऐसा नहीं होता। लोग अब विक्टर के बारे में भूल चुके हैं और इससे हमें पता चलता है कि विक्टर अभी तक जिंदा नहीं हुआ है। और इसके बाद क्लोई विक्टर के ऊपर क्रश का पता लगाती है जो कि थॉमस की वाइफ ने नर्स को दिया था और इसी वजह से विक्टर इतना भयानक और खूंखार बन गया था। लेकिन इन्हें समझ में नहीं आता कि इस चीज को कैसे कहा जाए। और इसके बाद यह लोग यूट्यूब की मदद लेते हैं जिसकी वजह से इन्हें पता चल जाता है कि इसे कैसे कहा जाए। और इसके बाद हम एंड्रियो को देखते हैं और इसका प्लेन टेक ऑफ कर चुका था और यहाँ पे मेकअप आर्टिस्ट एंड्रियो को मेकअप लगा रहा था और तभी अचानक से प्लेन जोरों से हिलने लगती है और मेकअप आर्टिस्ट इन सभी से कहता है कि प्लेन इतनी आसानी से क्रैश नहीं होती और मेकअप आर्टिस्ट का यह कहना ही था तभी प्लेन क्रैश होने लगती है। और नीचे हम इन तीनों को देखते हैं जो कि आपस में बातें कर रहे थे और तभी ऊपर से एक डेड बॉडी नीचे आके गिरती है और इस डेड बॉडी को देखकर तीनों डर जाते हैं। और इसके बाद इन तीनों को प्लेन क्रैश होने की आवाज सुनाई देती है और यह आवाज सुनकर रोज और डैन उस प्लेन क्रैश की ओर जाने लगते हैं और इसी बीच इनका मोबाइल फोन वहीं पे गिर जाता है और इनके फोन में विक्टर वाली कर्स की वीडियो प्ले हो रही थी और इस सीन से हमें पता चल जाता है कि अब विक्टर फिर से जिंदा होने वाला है। और दूसरी तरफ हम प्लेन क्रैश का सीन देखते हैं और यहाँ पे कैसी सीट के बीच में फंस गई थी और यहाँ पे उसका साथी उसे निकालने की बहुत ही कोशिश करता है लेकिन वह निकल नहीं पाता और वह कुछ मदद लेने के लिए पायलट के पास में जाता है लेकिन पायलट की भी मौत हो चुकी थी। और इतनी देर में ही डैन और रोज उनके पास में आ जाते हैं और ये सभी लोग कैसी को निकालने की बहुत ही कोशिश करते हैं लेकिन वह निकल नहीं पाती और प्लेन पानी में क्रैश हुआ था जिसकी वजह से पानी प्लेन के अंदर में आने लगता है और यहाँ पे यह पानी कैसी को धीरे धीरे डुबा रही थी। और डैन इन सभी से कहता है कि मेरे बोट में कुछ औजार है जिसकी मदद से हम कैसी को आजाद कर सकते हैं। और इसके बाद डैन और एंड्रियो दोनों ही प्लेन से बाहर निकल जाते हैं और तभी एंड्रियो को विक्टर की आवाज सुनाई देती है और वह समझ जाता है कि विक्टर अब यहाँ पे आने वाला है, इसलिए इन सभी को प्लेन के अंदर में सभी को जाने के लिए कहता है। लेकिन डैन कहता है कि वह प्लेन के अंदर में नहीं जाएगा, लेकिन एंड्रियो उसे जबरदस्ती प्लेन के अंदर में ले जाता है और वह प्लेन के गेट को बंद कर देता है। और दूसरी तरफ एलेक्स और क्लोई को भी यह आवाज सुनाई देती है और यह दोनों इस आवाज को सुनकर इस आवाज का पीछा करने लगते हैं, लेकिन इन्हें पता नहीं था कि यह अपनी मौत की ओर जा रहे हैं। और ये दोनों चलते चलते विक्टर के घर के पास में पहुंच जाते हैं और ये दोनों ही उसके घर के अंदर में चले जाते हैं। और तभी एलेक्स को बाहर से कुछ आवाज सुनाई देती है और वह जैसे ही बाहर चेक करने के लिए जाता है तभी विक्टर आकर उसे पकड़ लेता है और अपने Hatchet की मदद से उस पर बार बार अटैक करके उसे जान से मार देता है। और यह सब देखकर क्लोई वहां से भाग जाती है और विक्टर भी अपने Hatchet को लेकर उसका पीछा करने लगता है और क्लोई भागते भागते प्लेन के पास में पहुंच जाती है, लेकिन विक्टर उसके पीछे ही था और यहाँ पे विक्टर उसके सिर को प्लेन के विंडो में दे मारता है और इसके बाद विक्टर उसे पीछे की ओर घसीट कर उसे जमीन के ऊपर पटक देता है और उसे छोड़कर वहां से चला जाता है। और प्लेन के अंदर तेजी से पानी भरता जा रहा था और इस पानी में कैसी अब डूबते जा रही थी और तभी पानी के अंदर में वाटर स्नेक आ जाते हैं और इस वाटर स्नेक को देखकर कैथरीन डर के मारे प्लेन से बाहर निकल जाती है।
लेकिन उसे पता नहीं था कि विक्टर प्लेन के ऊपर ही खड़ा है। और जब एक बंदा प्लेन के दरवाजे को बंद करने के लिए आता है और वह जैसे ही अपने सर को बाहर निकालता है तभी विक्टर अपनी Hatchet की मदद से उसके सर को ही काट देता है और इसका कटा हुआ सिर एंड्रियो के हाथ में जाके गिरता है और कैथरीन को बाहर नेटवर्क मिल जाता है और वह फोन से पुलिस को बुलाने की कोशिश करती है, लेकिन इससे पहले कि वह कुछ बता पाती तभी विक्टर आकर उसके हाथ को उखाड़ देता है और वह उसी के हाथ को उसके सिर के पीछे से डालकर उसके मुंह से बाहर निकाल देता है। और यहाँ पे कैथलीन की भी मौत हो जाती है और प्लेन के अंदर कैसी पानी में डूबते जा रही थी और कोई भी उसकी मदद नहीं कर पाता और यहाँ पे कैसी पानी में डूबकर मर जाती है। और तभी प्लेन के अंदर एंड्रियो और सबरीना में बहस हो जाती है और तभी कैथलीन की डेड बॉडी उनके प्लेन के विंडो के पास में आके गिरती है और उसके हाथ में एक फोन था जिस पर किसी का कॉल आ रहा था और तभी रोज उस फोन को ले लेती है, लेकिन तब तक फोन कट चुका था और वह दोबारा से फोन भी नहीं कर सकती थी क्योंकि उसके फोन में पासवर्ड लगा था। और तभी वहां पर विक्टर आकर अपनी मशीन की मदद से उनके प्लेन को काटने लगता है और इसी वजह से विक्टर उनके प्लेन के वायर को छेड़ देता है और इसी वजह से उनके प्लेन में फिर से पावर वापस आ जाती है। और तभी डैन इन सभी से कहता है कि अगर प्लेन के अंदर अभी भी पावर बाकी है तो हम इसका इंजन चालू कर सकते हैं और इसके बाद हम इस प्लेन के टरबाइन में विक्टर को डालकर हम खत्म कर सकते हैं। और इसके बाद डैन कैबिन में जाकर इंजन को चालू करने की कोशिश करता है और दूसरी तरफ विक्टर प्लेन को काट कर अंदर आ चुका था, लेकिन उसे कोई भी नहीं मिलता प्लेन के अंदर क्योंकि जहां से प्लेन के अंदर में पानी आ रहा था वहीं से ये लोग बाहर निकल जाते हैं। और एंड्रियो उन सभी को दूसरी तरफ भेजकर डैन की जान बचाने के लिए विक्टर को अपने पीछे लगाता है और दूसरी तरफ सबरीना और रोज में बहस हो जाती है और यहाँ पे सबरीना रोज से मोबाइल फोन छीनकर भाग जाती है और इस आवाज को सुनकर विक्टर भी वहाँ पे आ जाता है, लेकिन यहाँ पे रोज पेड़ पर चढ़कर खुद की जान बचा लेती है और सबरीना किसी तरह से बोट तक पहुंच जाती है, लेकिन उसके पास में इस बोट की चाबी नहीं थी और तभी उसके पीछे विक्टर आ जाता है और तभी सबरीना के हाथ में मोबाइल फोन बजने लगता है और इस आवाज को सुनकर विक्टर उसे पकड़ लेता है और यहाँ पे सबरीना भी मारी जाती है। और दूसरी तरफ एंड्रियो किसी तरह से डैन के पास में पहुंच जाता है और यहाँ पे डैन ने किसी तरह से इस प्लेन के इंजन को चालू कर दिया था और तभी ये दोनों रोज को अपनी तरफ आते हुए देखते हैं, लेकिन उसके पीछे विक्टर भी था और यहाँ पे विक्टर रोज को पकड़कर उसको अपने Hatchet से मारने की कोशिश करता है, लेकिन एंड्रियो को प्लेन के अंदर एक फ्लेयर गन मिल गई थी और वह इस गन से विक्टर के ऊपर शूट कर देता है और यहाँ पे रोज विक्टर के Hatchet को लेकर उसी के Hatchet से उसे मारने की कोशिश करती है, लेकिन यहाँ पे यह Hatchet उसे नहीं लगता और यहाँ पे डैन समझ जाता है कि विक्टर अब ऐसे नहीं मरेगा और इसके बाद डैन विक्टर के ऊपर अटैक करके उसे पीछे की ओर धकेलते हुए टरबाइन के अंदर में ले जाता है और इसी वजह से इन दोनों के चिथड़े चिथड़े उड़ जाते हैं और यहाँ पे डैन की भी मौत हो जाती है। और अब इन दोनों को लगता है कि विक्टर अब मर चुका है, लेकिन ऐसा नहीं था क्योंकि हम जानते हैं कि विक्टर अब फिर से जिंदा हो जाएगा। और इसके बाद हम मैरी को देखते हैं जो कि अभी जिंदा थी और यह सब देखकर वह समझ जाती है कि विक्टर अब फिर से जिंदा हो जाएगा और वह एक शॉर्ट गन लेकर तैयार हो जाती है विक्टर को मारने के लिए। और इसी के साथ यह मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है।